Railway stocks के ऊपर एक न्यूज़ कवर कर रहा हूँ। आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। बजट में इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर को लेकर बेहतर उम्मीद से Railway Stocks ने पकड़ी रफ्तार। शेयर बाजार में 21 जून को कई Railway Stocks में जोरदार तेजी देखी गई। नरेंद्र मोदी सरकार की तीसरी कार्यकाल का पहला बजट जल्दी आने वाला है और बजट को लेकर उम्मीदों की वजह से इन शेयरों में गतिविधियां तेज हो गई हैं। हाल में हुई रेल दुर्घटनाओं के बाद रेलवे सुरक्षा में निवेश को लेकर चर्चा तेज हो गई है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई में 21 जून को रेल विकास निगम लिमिटेड RVNL का शेयर पाँच दशमलव अस्सी परसेंट की बढ़त के साथ चार सौ नौ दशमलव पिछहत्तर रुपये पर बंद हो गया। इस पीएसयू ने यह भी बताया कि कंपनी ने एक सौ इक्यावन करोड़ के इलेक्ट्रिफिकेशन प्रोजेक्ट्स के लिए सबसे कम रकम की बीड की है। RVNL का स्टॉक पिछले छह महीने से 131 परसेंट तक चढ़ गया और पिछले एक साल में इसमें तीन गुना से भी ज़्यादा की बढ़ोतरी हुई है। Railtel का स्टॉक 21 जून को तकरीबन 10 परसेंट बढ़कर चार सौ पिछहत्तर रुपये पर बंद हुआ और इसके मार्केट कैप में 1400 करोड़ रुपए की बढ़ोतरी हुई। Railtel को साउथ सेंट्रल रेलवे से 20.22 करोड़ का ऑर्डर भी मिला है। पिछले एक साल में Railtel के स्टॉक में तीन गुना से भी ज़्यादा की बढ़ोतरी हुई है। IRCON के शेयरों में भी 21 जून को तेजी रही और यह 4 परसेंट ऊपर दो सौ सतहत्तर रुपये पर बंद हुआ। IRFC India railway finance corporation का शेयर 2.5 परसेंट बढ़कर बंद हुआ। पिछले एक साल में कंपनी के शेयरों में पाँच गुना बढ़ोतरी हुई। नरेंद्र मोदी सरकार का फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करने, खास तौर पर रेलवे, डिफेंस और पावर सेक्टरों में डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को लेकर है। इस वजह से पिछले कुछ साल में इन सेक्टर के शेयरों में तेजी देखने को मिली है। बीजेपी एनडीए सरकार लगातार तीसरी बार सत्ता में लौटी है, लिहाजा इससे निवेशकों में उम्मीद कायम है। International brokerage firm Goldman Sachs ने अपनी हालिया नोट में कहा कि रेलवे के डेवलपमेंट के जरिए सरकार का इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस जारी है।